Hey guys, welcome to Disha classes. दोस्तों आपका स्वागत है। हम लोग 100 सवालों की सीरीज़ कर रहे थे करंट अफेयर्स की, जो कि इस बार आपके आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही उपयोगी होगी। एक तो आप वीडियो पूरा देख नहीं रहे हैं, क्योंकि मैं तो देख पाती हूँ, एनालाइज कर पाती हूँ कि कौन वीडियो देख रहा है कौन नहीं, तो पूरा वीडियो देखो, एक्स्ट्रा चीज़ें सारी वीडियो के अंदर ही मिलेंगी। आप लोगों के कहने पे ही मैंने स्टार्ट किया, अदरवाइज़ हम लोग तो क्लासेस पढ़ ही रहते हैं हमारी, बट कुछ स्टूडेंट हैं जो नहीं अफोर्ड कर सकते उनके लिए स्टार्ट किया ये, तो प्लीज़ आप वीडियो तो ज़रूर देखें। चलिए पहला सवाल है हमारा, सोलहवां प्रवासी भारतीय दिवस किस देश के राष्ट्रीय अध्यक्ष को मुख्य अतिथि बनाया गया है? ठीक है, प्रवासी भारतीय दिवस आपको पता ही है 9 जनवरी, जिस दिन गांधी जी साउथ अफ्रीका से भारत लौटे थे, इसलिए हम इसे मनाते हैं। दूसरी चीज़, 9 जन से लेकर 11 जनवरी तक हम इसे मनाते हैं और 2003 में हमने इसको स्टार्ट किया था। ये सोलहवां प्रवासी भारतीय दिवस है, ठीक है, तो हमने ये कहाँ पर मनाया है? तो इसका जो सही आंसर है वो है बी, सूरीनाम। अफ्रीका के आसपास ये देश है, वहाँ पे हमने इसे ये बनाया है। दूसरी चीज़ अगर हम बात करें कि भाई पंद्रहवां सम्मेलन कब हुआ था, पिछले की अगर हम बात करें तो वो हुआ था वाराणसी के अंदर, ठीक है, वाराणसी के अंदर वो हुआ था। और मुख्य अतिथि आपको पता हो तो हमने मॉरिशस के प्रधानमंत्री प्रविंद्र जगन्नाथ को एज ए गेस्ट बुलाया था, ठीक है। तो ये आपका पहला सवाल। कुछ स्पेशल चीज़ें हैं, जैसे कि 9 जनवरी 2021 जब हमने इसे मनाया, इसकी थीम बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। हर किसी ना किसी फंक्शन की जो थीम होती है वो आपसे पूछी जाती है। आत्मनिर्भर भारत में योगदान, और ये इम्पोर्टेंट है। इसके अंदर 26 चुनिंदा भारतवंशियों को और 4 संस्थाओं को, टोटल कितने को अवार्ड दिया? 30 को, ठीक है, 30 भारतीयों को, प्रवासी भारतीयों को सम्मान प्रदान किया गया है। 26 चुनिंदा भारतवंशियों को और 4 किसको मिला है? संस्थाओं को मिला है। तो ये भी इंपॉर्टेंट है। और एक चीज़ और इंपॉर्टेंट है, ये पूरा का पूरा वर्चुअल हुआ था, यानी कि ऑनलाइन हुआ था। पूरा फंक्शन किस तरीके से रहा, ये ऑनलाइन फंक्शन था। तो ये अच्छे सवाल है, आप लोग ध्यान में रखें। नेक्स्ट देखिए, अगला सवाल है हमारा, भारत में कितनी भाषाओं को शास्त्रीय भाषा का दर्जा प्राप्त है? ठीक है, तो भारत में सबसे पहले तो जान लें, छह भाषाओं को शास्त्रीय भाषाओं का दर्जा प्राप्त है, ठीक है। अब आपका सवाल होगा कि मैडम आप छह भाषाएं भी तो बताओ कौन-कौन सी हैं, तो बिल्कुल ये लीजिए आपके लिए छह भाषाएं, तमिल, संस्कृत, तेलुगु, कन्नड़, मलयालम और ओडिया, ठीक है, ये छह भाषाएं हैं आपकी। सबसे लास्ट में किसको ऐड किया है? ओडिया को। और ये ओडिया को कब ऐड किया था? 2014 के अंदर, ठीक है, 2014 में लास्ट कब हुई थी? ओडिया भाषा को शामिल किया गया था। तो आपको एक्सप्लेनेशन भी मिल गई अब इसमें। नेक्स्ट सवाल देखिए हमारा क्या है, भारत में अल्पसंख्यक समुदाय में कितने समुदायों को शामिल किया गया है? काफी सारे आंसर जानते होंगे, तो सबसे पहले आंसर देख लो। आंसर है हमारा सी, ठीक है, C is the correct answer, छः। अब फिर से वही सवाल आपका कि ये जो छह समुदाय हैं जिन्हें अल्पसंख्यक में शामिल किया गया है वो कौन-कौन से हैं? तो देखिए कौन-कौन से हैं, मुस्लिम, सिख, ईसाई, बौद्ध, जैन, पारसी। सामान्य सा सवाल, लेकिन ये छह ही शामिल हैं और भारत सरकार के गजट के अंदर इन्हीं समुदायों को माना गया है, इसीलिए ये ही आपसे पूछे जाएंगे। आप कंफ्यूज हो सकते हैं, लेकिन कंफ्यूज बिल्कुल नहीं होना है। ये छह भारत सरकार ने अपने गजट में शामिल किया है और वो इन्हीं समुदायों को अल्पसंख्यक के अंदर मानती है। ठीक है, आपको सोचते हैं तब लगता है कि अच्छा ये भी तो कम कम्युनिटी, ये भी कम है, लेकिन ऐसा नहीं, इन्हीं को शामिल किया गया है। अगला सवाल देखो क्या है। अगला सवाल है हमारा, भारत के किस कंप्यूटर को कृत्रिम बुद्धिमत्ता का तिरसठवां स्थान प्राप्त हुआ है? कृत्रिम बुद्धिमत्ता, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। ठीक है, हमने इसके सारे बहुत सारी चीज़ें करी, बहुत सारे सवाल भी हमने इसमें पढ़े और आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पे बहुत सारा काम हो रहा है। कहीं रोबोट बन रही है, कहीं कार बन रही है, कुछ और चीज़ें हो रही हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के लिए। तो क्योंकि ह्यूमन जो होता है वो इमोशंस होते हैं इसके अंदर, ह्यूमन के अंदर, मानव के अंदर। आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस में है कि एक ऐसी सिचुएशन जहाँ पर हम एज ए ह्यूमन वर्क नहीं कर सकते, वहाँ पर ये काम करता है, तो उसी के लिए ये चीज़ की जाती है। तो भारत के किस कंप्यूटर को कृत्रिम बुद्धिमत्ता का तिरसठवां स्थान प्राप्त हुआ है? तो इसका जो सही आंसर है वो है सी, परम सिद्धि को। ठीक है, और ये राष्ट्रीय सुपर कंप्यूटर मिशन के तहत क्या किया गया था, इसको बनाया गया था। ये भी पूछ सकते हैं कि किसने विकसित किया है, तो सी डैक ने। ठीक है, सी डैक वो centre for development of advance computing, C DAC के थ्रू इसको डेवलप किया गया है। तो ये भी ध्यान में रखना है आपको। अगला सवाल देखो, स्वच्छता से सवाल आएंगे ही आएंगे। ठीक है, तो अगला सवाल है हमारा, स्वच्छ सर्वेक्षण 2020 में एक लाख से 10 लाख तक जनसंख्या वाले शहरों में, जनसंख्या इन्होंने क्लियर दे रखी है सवाल के अंदर कि भाई एक से एक लाख से 10 लाख के शहरों में स्वच्छतम शहर का पुरस्कार किसे प्राप्त हुआ है। तो सबसे पहले इस सवाल में क्या गलती के बहुत चांसेस हैं। रीजन क्या है, जैसे सवाल पढ़ोगे तुरंत किसको क्लिक करोगे, इंदौर को। इंदौर को क्लिक करोगे, लेकिन इंदौर को किस में मिला है, 10 लाख से प्लस में, यानी कि 10 लाख से ज़्यादा की कैटेगरी में इंदौर नंबर वन पे चल रहा है और पिछले 4 सालों से इंदौर क्या चल रहा है, नंबर वन पे चल रहा है। सवाल यहाँ क्या पूछा है, 1 से 10 लाख, यानी कि लिमिटेशंस कर दी ना, तो अभी इसके अंदर आंसर क्या है, C. C is the correct answer. Ambikapur इसका आंसर है। ठीक है, इसका आंसर हुआ अंबिकापुर। इंदौर को 4 साल से मिल रहा है, नंबर 1 पे मिल रहा है, लेकिन किसमें, 10 लाख से प्लस कैटेगरी के अंदर। तो इसको ध्यान रखना है, इस सवाल को गलत मत करना। अब आपके लिए थोड़ी सी एक्सप्लेनेशन मैंने तैयार किया, आप इसको देखो।
दस लाख से अधिक जनसंख्या वाले शहरों में स्वच्छ शहर, ठीक है, दस लाख से प्लस, टेन लाख से प्लस कैटेगरी, इंदौर पहले नंबर पे, सूरत सूरत दूसरे नंबर पे और नवी मुंबई तीसरे नंबर पे। क्लियर। नेक्स्ट देखो हमारा क्या है, नेक्स्ट हमारा है एक लाख से दस लाख की जनसंख्या वाले शहरों में स्वच्छतम। अभी जो मैंने सवाल बनाया, अंबिकापुर किसका, छत्तीसगढ़ का, मैसूर कर्नाटक नंबर दो पे और नई दिल्ली नंबर तीन पे। तो एक कैटेगरी तो है टेन प्लस की और एक कैटेगरी है वन से टेन लैक्स की, ठीक है। फिर तीसरी कैटेगरी की अगर हम बात करते हैं तो तीसरी कैटेगरी में देखो क्या है, तीसरी कैटेगरी में है कंटोनमेंट। कंटोनमेंट बोर्ड के बारे में पूछा गया है इसके अंदर। कंटोनमेंट बोर्ड में स्वच्छतम कंटोनमेंट बोर्ड का पुरस्कार, ठीक है, जो कैंट वगैरह हैं, पहला नंबर जालंधर कैंट का, दूसरा नंबर दिल्ली कैंट का, तीसरा नंबर मेरठ कैंट का, ठीक है। तो ये तीसरा सवाल आपका तैयार हो गया। इसके अलग सवाल भी मैं बना दूंगी क्योंकि आप लोग ज़्यादा एक्सप्लेनेशन पे तो रुकते हो नहीं, आपको चाहिए सीधे सीधे सवाल, ए का बी सी डी, इस तरह से पढ़ने की आदत है। चलो ठीक है, लेकिन फिर भी करंट अफेयर्स को थोड़ा समझोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। वीडियो पूरा देखो और सौ सवालों की सीरीज़ है तो अभी होता क्या है कि आप लोग वीडियो देखोगे तभी मुझे भी लगेगा कि चलो कोई देख रहा है तो मैं आगे वीडियो भी बनाऊंगी, अदरवाइज हम लोग तो अपने प्लेटफॉर्म पे पढ़ते ही हैं तो पढ़ लेंगे। राज्यों में जिनमें सौ से अधिक शहरी निकाय हैं उसमें स्वच्छतम पुरस्कार किसको मिला है? देखो पहले नंबर पे छत्तीसगढ़, दूसरे नंबर पे महाराष्ट्र और तीसरे नंबर पे मध्य प्रदेश। सौ से अधिक शहरी निकाय यानी कि सौ से ज़्यादा क्या है, नगर पालिका है, नगर परिषद है, उनको मिला है। फिर नेक्स्ट इसके अंदर भी है सौ से कम शहरी निकाय। सौ से कम में अगर हम बात करें तो पहले नंबर पे झारखंड, दूसरे पे हरियाणा और तीसरे पे उत्तराखंड। अब ये जो मैंने आपको सवाल पढ़ाया है विद एक्सप्लेनेशन पढ़ाया है, आपके पता है कितने सवाल तैयार हो गए इस एक ही एक सवाल के अंदर? आपके सवाल तैयार हुए हैं पंद्रह, अगर कोई पूछे तो, क्योंकि रैंकिंग वाइज पूछ लेगा तब भी पंद्रह। और ये जो वीडियो है ये सिर्फ आपके राजस्थान के जो एग्ज़ाम दे रहे हो उसके लिए ही नहीं, ऑल ओवर जो बच्चे पढ़ रहे हैं बिहार पीसीएस के लिए, यूपीएस यूपीपीसीएस के लिए, या जो भी आप लोग एग्ज़ाम दे रहे हैं उन सभी एग्ज़ाम्स के लिए इम्पॉर्टेंट है। तो ये एक जनरल करंट अफेयर्स का आपका है। अब अगला सवाल देखो, कचरा मुक्त शहरों की 2019-20 की स्टार रेटिंग जो है उसमें कुल कितने शहरों को फाइव स्टार रेटिंग दी गई है? कचरा मुक्त यानी कि जो कचरा है पूरे दिन भर का जो कचरा है शाम को क्या किया जाता है, उसके अंदर से प्लास्टिक अलग कर दिया, जो बायोडिग्रेडेबल है वो अलग हो गया, शाम तक पूरे शहर में कोई गंदगी नहीं, कुछ भी नहीं, जो भी कचरा था उसको पूरी तरह से सेट कर लिया और उसी के हिसाब से क्या दी जाती है, स्टार रेटिंग दी जाती है। तो सबसे पहले तो आंसर देख लो, आंसर है छः, ठीक है। कुल कितने शहरों को फाइव स्टार रेटिंग दी गई है? छः शहरों को दी गई है, जिसमें से अब आपका सवाल होगा कि कौन कौन से हैं, तो देख लो कौन कौन से हैं।
पहला है अंबिकापुर, छत्तीसगढ़, दूसरा है राजकोट, गुजरात का, तीसरा है सूरत, ये भी गुजरात का, तो गुजरात के दो शहर हैं जिनको फाइव स्टार रेटिंग है। चौथा है मैसूर, कर्नाटका, पांचवा है इंदौर, मध्य प्रदेश और छठा है नवी मुंबई, महाराष्ट्र। तो दो शहर गुजरात के इसमें शामिल हैं जिसमें कचरा जो है पूरी तरह से सेट हो जाता है, तो स्टार रेटिंग है। पैंसठ शहर जो हैं उनको थ्री स्टार रेटिंग दी गई है और सत्तर शहरों को वन स्टार रेटिंग दी गई है। तो ये आपके कुछ सवाल थे, आप वीडियो पूरा देखें जितने भी इंपॉर्टेंट सवाल हैं, और ये एग्जाम में इस बार आप हंड्रेड एंड वन परसेंट मान के चलो आपको एग्जाम में पूछे जाएंगे सवाल। तो ये हम सौ सवाल तभी बना पाएंगे ना जब आप लोग ढंग से पढ़ेंगे सारी चीज़ों को। लास्ट में आंसर की भी दे दी है ताकि आपको ईजी रहे। तो ये तो यूट्यूब पे आप क्लास देख ही सकते हो, टेलीग्राम पे इसका जो सारा पीडीएफ मटेरियल है वो भी शेयर करते हैं, व्हाट्सएप ग्रुप भी बना रखा है, और कोई भी क्वेरी हो, कोई भी बात करनी हो, आप मुझे इस नंबर पे संपर्क कर सकते हैं। चलिए अगले सवालों के साथ मिलते हैं हम आपसे। धन्यवाद।